कि का अप्रेशन्द भेडंग देख सेंद हो चुका है तो अब बात आती है निफ्टी की निफ्टीमें कर्थ दूस्तों में एक एकस्पांड एकस्पांड ट्राइंगल बना इसमें एकस्पांड होता रहता है आप देख सकते हो कि यह उपर की ट्रेंड लाइन ऊपर यह नीचे की तरफ तो यह जो गैप है वह बहुत बड़ा रहता है अभी यह पैटर्न में मैंने आपको बताया था कल ही जब यह एकसर में याद दखेंगा कैंडल का कलर नहीं देखना है करके क्लोश से उपर होना वही हमारा ऑब्जेक्ट है तो आप मिस नहीं कर पाऊगे लेकिन कैंडल स्टिक में यू कन मिस रिट्रेस्मेंट ओके सो एड्वाइसेबर टु गो विद द लाइन चार्ट या फिर आप म पूरा फील वह तो कली हो चुका तो फिर आल आप जान सकते हो कि मैं क्या करना चलता है तो करके लिए आपको जो वाच करने वाला लेवल यह बार मैं दूरों तरफ नहीं बोलूंगा क्योंकि मेरा एनालिस जो हमारे है दोस्तों आज बहुत ही क्लियर है कुछ नहीं है इसम पर यह लू प्रेक होने के बाद टार्गेट की होसे कि तरह कर सकते हैं रही बात bottom की तो लाइन चार्ट से आप कन्फर्म कीज़े कि कहां पर bottom तो नियर इस bottom यही यह उसके बाद यही direct bottom आती राइट तो लाइन चार्ट में यह दिख रहे हैं लेकिन केंडल स्टिक में यह लो और यह लो आपके बनते हैं तर्ट तक पहुचने के लिए मैंने आपको कहा है कि यहां पर ओपर होने के बाद जैसे ही लो ब्रेक होता है तो मैं चाहूंगा टागेट पहुचने के लिए स्टॉप लोस जो है एवरी डेयरी रिवाइस करते रहें यहां पर प्रोज आ गया तो यह फिर प्रोज दिया तो यह है स्टॉप लोस जो जो अपना काम कर देता है तो एक्समेंडेबल ट्राइंगल आप देख सकते हो और लोग के नीचे ओपन होता है 10562.90 तो तो स्टॉप मतलब भी नहीं है कोई अभी ऐसा भी कहा है कोई अभी प्रोज इसलिए देखा क्योंकि आपको में बता सकूं बाकी मुमेंट आनी चाहिए अभी देख लेते हैं इसमें एक्समेंडेबल टाइंगल तो है यहां से मैं और एक ट्रेंड लाइन ड्रॉप करना चाहूंगा जिससे हम पहुंशेंगे एक अच्छा एक क्ल्यू की तरफ ओके एक कंक्लूजन की तरफ पहुंशेंगे यह जो बॉटम है उससे यह बॉटम लेना है राइट मैं हर बार कहता हूं दोस्तों कि जो भी आप बॉटम लेते हो यह दिस इस फर्फ बॉटम सेकंड बॉटम उसके बीच का जो टॉप है वो ब्रेक हुआ हुआ होना चाहिए तो आप देख सकते हो इस अल्रेड ही बोकन अब बॉटम से फिर इस वान वेरी इजी जो भी प्राइस वो इसके नीचे कटा हुआ नहीं होना चाहिए जो बॉटम आप कैश कर रहे हो रहाइट जहां से आप प्रॉटम से यह बॉटम से आप जा सकते हो यह बॉटम तो अभी दोस्तों इतना इंट्रेस्टिंग चीज करता है यह बहुत इंट्रेस्टिंग दी वर्क करता है जैसे कि यह वाला केंडल देखो उसका हाइबी टच नजदिक एकदम नजदिक और उसका लो भी टच याने पूरा यहां पर हस चुका रहाइट टो काल यहां पर निकल चुका है और आज रियेक्शन भी ले लिया है रियेक्शन के बाद यह trendline भी होता है चो यू कन फाइंट टागेट विद्धे हैप अफ ट्रेंड लाइन ऑसो ओगे दूसरी बात दोस्तों रही सेंटिमेंट की और डिसिब्लिन की तो वह मैं भी मता देता हूं स्यादा तर लोग क्या करते हैं यह लोग के नीचे 10562.99 न काहिं लोग मुझे ऐसे भी क्यीशन करता है कि मैं 30 साल तक लेने वाला हूं और उनकी पूछता हूं तो बोलते हैं 40 यह सकते हो दोस्तों कि मैं आप सभी की बात नहीं करते हैं कि मुझे एक साल के लिए लेना है दो साल के लिए लेना तो उसके रिए ताइम चेंज करना पड़ेगा इतना सब देखने के बावजूद भी अगर स्टॉप्लोस को आप करते हो इतना बड़ा पैनिक राइट जो हिस्ट्री में बहुत कम लोगों ने देखा साथ वारन बफेट जी भी एहली चुके हैं मैंने उनको पहली बार सब सेल करते हुए और कुछ भाई भी नहीं कर रहे हैं तब सोचो के ऐसी हैसे सेंटीमेंट में भी हम नहीं सीखे स्टॉप्र लेट तो फाइदा कुछ नहीं है तो निफ्टी में ये कल ध्यान रखेगा पूरा यहांपर ट्रैप हो चुका है तो यह ब तब तक तो अपना पेपर वह टेडिंग करने का कोई मतलब नहीं और फायर हो जाता है उपर जा सकता है तो वह हमारा कुछ काम का नहीं है राइट हमें उससे जाने देना पड़ेगा है तो आज मैंने आपको बता दिया और रिलाइंस की रही बात तो रिलाइंस भी साथ में वह भी कवर कर लेते हैं रिलाइंस में दोस्तों एक चीज मैंने बताया थी कि यह वाला जो ट्रेंड लाइन है उसके उपर ज्यादा तर सस्टेन होना मुस्किल आप वीडियो करके देख सकते हो राइट क्योंकि यह वाला प्रेकाउट रेरली सस्टेन होता है बट मैंने यह भी बताया था कि यह हाई के उपर बढ़ सकता है तो डेफिनेटली उसके उपर यहां तक गया था कुछ खास नहीं तो यहां पर यह उसका लो स्टॉप लोस है अगर आप आप असा सोच 1884 से 1798 तो कुछ अच्छा खासा कह सकते हो राइट कि वह नीचे गया है वह सायद हो सकता है यह कंटीन भी रहे है तो ठीक है इट ओके यह तो हम हमारा लेकिन यह वाली याद में रखे है कि यह जो टॉप होता है यह वाली ट्रेंड लाइन जो होती है उसके ब्रेक करके पहली नहीं सब लोग सीख रहे है मजे कर रहे है और ही बात निफ्टी बैंक निफ्टी की तो मैंने तो आपको पता ही है दो दिन पहले ही वीडियो बना चुका हूँ यह यह लेवल पर ओके और उसका अब देख सकते हो आज कल भी गैप डाउन था ओके वह गैप डाउन न सब्सक्राइब करता है तो उसमें पर प्रिवियस डे का हाई हो जाता है डेफिनेटल दूनों आपने जगा पर अच्छे ही है ऑके पर यहां पर एक्जिस बेंग सकते हो कि करके अगें यहां पर एक रियेक्शन है और रियेक्शन में भी और वन मोर थिंग राइट मोर पावर विद यह लोग के नीचे और डाउन मूग आ सकती है तो रहे निफ्टी के बारे में मैंने बता दिया दोस्तों वह एक अल्वेस ध्यान रखेगा और मैं थोड़े और ज सबसे यहां से भी आप जा सकते हो छोटे सब्सक्राइब यहां से भी आप जा सकते हो चोटे आप जा सकते हो जा सकते हो दिककत है नहीं देखे यह यह टो यह ट्येकल के अंदर भी यह यह ड्या रहे गाला हा ना है स्टॉक रहेंगा डाइगा तो 1074 for escort right action का अभी लोवर है राइट then reaction reaction का लोव 1076 right that's why we have considered the low of action candle and the high of the reaction candle will always be your stop loss उसमें कोई अभी tension की बात नहीं है reaction का अभी तो रहिवाद target की तो near this bottom आपको पताइए दूस्तों राइट ओके सो एक एसकोड आप कल ध्यान में रखेगा सिफ फॉर और पेपर टेडिंग परपस में बता रहा हूं दूस्तों ठीक है और सारे में आपको बताना चाहूंगा जिससे आपको मदद भी रहे मार्केट में कुछ सीख भी सकते हो ठीक है मैं देख लेता हूं एकसाइड इंडेस्ट्री में कुछ है नहीं और डाउंटेंड में ठीक है यह भी ध्यान रखना है वाट मैं आपको एक एसकोड दिखाया मैंने हीरो मोटो आप देख सकते हो त्रेंड लाइट तूब चुगा है एक्शन रेक्شण लोर यह देखिये छेकरेशन का रहु स्छिक्णे और इसका लोग है 2606 तो 2604 के निचे ध्यान रखना है यह इसका डाउन टेंड का स्वावर्स 2680 फिर आता है बार ही हीरो मॉट्व के बाद मैं आपको दिखाना जैस्ट देख लेते हैं मैंने स्वाटलिस किये थे अभी उचना कुछ कास उसमें ट्रेंड हैं नहीं बनती है यह है 50 तो मैंने आपको बता चुका हूँ आपको राइट रही बद पीवीयर गी तो पीवीयर के ठीटर तो खाली एने वाले तो इसका मतलब यह नहीं की स्वाट करना है ठीक है कही लोग पर ऐसा सुचके भी स्वाट कर देते का भी ठीटर कॉन जाने वाला है उसको इसके पर यहां पर आती है बार टोटेंट फार्मा की दोस्तो वन मोर तिंग आपको जियान रखना है कि स्टॉक स्पेसिफिक जाना है कही बार निफ्टी डाउन में हो तो कोई स्टॉक वाई में भी आ सकता है यहां पर आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉव करनी है तो ऐसे भी दोस 245 1.30 बहुत माहिने रखता है कल के लिए यह बड़ा एक्सन आया था यहां पर ऐसे भी हम ट्रेंड लाइन ड्रॉव कर सकते हैं देखे दोस्तों यह वाली है और उसके अंदर वन मोर तिंग ट्रेंड लाइन दोस्तों यह वाली यह आई के उपर आप इसको ध्यान रखें क यह सब रेजिस्टेंस क्रॉस हो सकते हैं तो टॉरेंट फर्मा भी ध्यान रख सकते हैं इस उनली फॉर बाइफ विपर ट्रेंड राइट बाकी सब कैंडिडेट है उनली और यह बहु बली ता रिलाइंस उसने भी आतो हार मान ली है ऐसा लग रहा है तो दोस्तों यह रहा आपका one more stock VEDL इसकी trend line देखें बहुत ही बढ़िया है बहुत long term वाली trend line है लेकि में और दूसरी ड्राइब करना चाहूंगा कितना बढ़िया structure देखें है friends उसी के नीचे close है अभी action का लो है 108.15 108.35 reaction का लो right 108.15 of the base level for this VEDL and reaction I will be your star तो बहुत सारे चीज़े दोस्तों आपके साथ मैंने share की है राइट वाकी रही discipline की और sentiment की बात मैं always बता दो दोस्तों कभी भी dividend के लिए bonus के लिए राइट इसी के लिए share मेरे ही सबसे नहीं करीता चाहिए और कल फिर देखते है निफ्टी का जो डेवल था उसे वाच कीजिएगा और वीडियो को जितना हो सके share कीजिएगा पाकी फिर मिलते हैं दोस्तों ओके और टीक केर राइट अपना खायर रखीगा जितना हो सके घर पर रहिएगा कुछ काम हो तुभी जाइएगा अब हमारा काम तो घर से हो सकता है फिर फ्रेंट्स तो गुडबाई टेक केर फॉलोव थे स्टॉब्लस